स्रीक्रिष्ण के अनेक अनेक भक्त हुए उन्हीं भक्तों में से एक नाम भक्त रस्खान का भी आता है 1558 निस्वे दिल्ली में जन्मे सयद इब्राहिम खान क्रिष्ण भक्ती की कविताएं लेखने के कारण कवी रस्खान के नाम से प्रसिद्ध हुए प्रसिद्ध मुसल्मान होते हुए भी क्रिष्ण भक्ती और उनके प्रेम की अविरल धारा प्रबाहित करने वाले रस्खान के सवये तो सच मुच रस के खान है ऐसी क्या बात हुई जो क्रिष्ण की भक्ती रस में बह कर एक खान रस्खान बन गया एक दिन खान साहब एक दुकान पर जाते हैं तभी अचानक उनकी नजरें उस दुकान पर लगे बाल क्रिष्ण की छवी पर पड़ती है उन्होंने पूछा भाई ये नन्ना साबालक कौन है जिसका इतना कोमल सरीर परन्तु इसके पाउं में एक जूती तक नहीं ये जिस जमीन पर खड़ा है वो कितनी खुरदरी है तभी पका भाई खान साहब इसका नाम श्याम है और अगर इसके इतने ही फिक्र है तो आप भी इसके लिए जूते बना कर लाइए ना ये बात खान साहब के हरदय को छूग गई फिर क्या था दूसरे हे दिन हाथ हुमें नन्हे श्याम के चरण पादु का लिए वे पूछते हैं बताओ कहां मिलेगा श्याम खा कि यह तो सच्मुछी चरण पादु का लेकर आ गया उसने अपना पल्ला ज़ाडते हुए कहा देखो भाई यह नन्हा बालक यहां तो तुम्हें नहीं मिलेगा सायद कहीं और मिल जाए जाकर किसी दूसरे से पूछते क्यों नहीं उस नन्हे श्याम के सूरत को अपने दिल में बसाए खान साहब चल पड़ते हैं और रास्ते में आने जाने वाले हर व्यक्ति से पूछते हैं वो नन्हा सावालक है साविली सी सूरत है बाल घुंगराले उस खेह पहनता मोर मुपट है नैन उसके कजरारे हाथ नन्हे से प्यारे पांधे पैजनिया पग में बड़े दिल कशिह नजारे खायल कर देती है दिल को उसकी एक मशकान बता वो कहां मिलेगा शाम स्रेक्रिष्ण ने देखा कि यह भाग मुझे नन्हे श्याम के रूप में ढूंड रहा है वह तो मुझे इस रूप में पहचान भी नहीं पाएगा समझ में आया जिसका पता तुम पूछ रहा है वो है पागे पिहारे जिसे तुम भूंध रहा है कहीं वो शाम कहाता कहीं वो पृष्ण मुरारी कोई सांवरिया कहता कोई गोवर धन धारी नाम हजारों ही है उसके कई जगह में धाम बता वो कहां मिलेगा शाम उस भले व्यक्ति ने खान जी को व्रिंदावन जाने को कहा फिर क्या था मानो मुसाफिर को मंजिल मिल गई हो बिना खाए पिए लगातार चलते हुए खान सहब व्रिंदावन में कृष्ण के मंदिर तक जा पहुंसते हैं पागलों जैसी हालत हाथों में जूते लिए अन्य समुदाए के होने के कारण मंदिर के पुजारियों ने उन्हें अंदर आने से मरा कर दिया नन्हे स्याम से मिलने की आस लिए खान सहब रो पड़े मुझे नारो को भाई मेरी समझो मजबूरी शाम से मिलने दे दो बहुत है काम जरूरी सीड़ियों पे मंदिर के डाल कर अपना डेरा कभी तो घर के बाहर शाम आएगा मेरा इंतिजार करते करते ही सुबह से हो गई शाम बता वो कहां मिलेगा शाम खान सहब के मन में नन्हे स्याम से मिलने की आस थी इसे विश्वास के साथ वे वही मंदिर की सीड़ियों पर रात भर बैठे रहें जाग कर रात बिताई भोर होने को आई तभी उसके कानों में कोई आहट सी आई वो आगे पीछे देखे वो देखे दाए बाए वो चारों पूरे ही देखे नजर कोई ना आए छुकी नजर तो कदमों में ही बैठा नन्हाशा उस नन्धि स्याम के जैसी छवी भव्त खान जी ने अपने हरदय में बसाई थी ठेक वैसी ही उन्होंने अपने सामने पाया खुशे से गदगद होकर गोद में उसे उठाया लगा कर के सीने से बहुत ही प्यार लुटाया पादु का पहनाने को पाम जैसे ही उठाया नजारा ऐसा देखा कलेजा मूँ को आया काटे चुब चुब करके खायल खुब चुब करके खायल हुए तिनन्धे पाम खान सहब ने श्याम के घायल पामों को देख रो रो कर उनसे कहा खबर देते तो खुद ही तुम्हारे पास में आता नपग में ज्छाले पड़ते न चुबता कोई गाटा परन्तु उस मूर्म गुटबंसी वाले ने मुस्कुराते हुए खान जीसे कहा छवी जैसी तु मेरी बसा के दिल में लाया उसी ही रूप में तुमसे यहां मैं मिलने आया वो कुल से मैं पैदल आया वो कुल से मैं पैदल आया तेरे लिए व्रिजधाम भाव के भूखे हैं भगवान भाव के भूखे हैं भगवान इस प्रकार भाव कर भगवान का मिलन सायद ही देखने को मिले कनहया ने कहा हे भग आपने मुझे बाल रूप में खाली पाउं देखा था उन पत्रेली रास्तों पर कभी तु मैं उसी अवस्था में आपसे मिलने के लिए गोकुल से व्रिंदावन पैदल दोड़ा आया हूँ आपके हाथों से चरन पादु का पहन मुझे त्रिलो के सारी खुशिया मिल गई शाम की बातें सुनकर कभी वो हुआ दिवाना कहा मुझे को भी देदो अपने चरनों में ठिकाना तभी से खान जी शाम नाम की भाक्ती रस में ऐसे डूबे कि उन्हें रस खान के नाम से जाना गया तुम मालिक है दुनिया का ये मैंने जान लिया है लिखूंगा पद तेरे ही आज से खान लिया है शाम प्रेम रस बरसा सोनू खान बना रस खान भाव के भूखे हैं भगवान काटों पर चल करके रखते अपने भगत का मान भाव के भूखे हैं भगवान भाव के भूखे हैं भगवान भाव के भूखे हैं भगवान